हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? I hope सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और स्वस्थ होंगे। Welcome to AffairsCloud learn to lead. तो आज हम डिस्कस करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs 17th और 18th ऑफ January 2021। तो आप यहाँ पे देख सकते हो दो best images of the day, but आज हम 13 से लेके 14 बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs को डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखते रहें। और गाइस, आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि यार लाइक कर दें। हमने एक टारगेट रखा हुआ है 700 प्लस लाइक्स का, तो अगर आप 700 प्लस लाइक्स देने में अचीव कर लेते हो इस टारगेट को, तो इसका मतलब मैं आपके लिए बहुत ही जल्दी नए कोर्सेज जो हैं वो लॉन्च करूंगा और बहुत ही जल्दी हम इसको क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक दो चीजें मैं डिस्कस करूंगा, क्योंकि बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे हैं कि सर 2021 का प्लान किस तरह से सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो गाइस बहुत ही सिंपल है कि आपको वो वेबसाइट पे अगर नहीं मिल रहा है तो इसका मतलब आपको क्या डाउनलोड करना पड़ेगा, अफेयर्स क्लाउड की एप्लीकेशन। और वो अफेयर्स क्लाउड के नाम से नहीं है, वो करियर्स क्लाउड के नाम से है। तो याद रखना है, करियर्स क्लाउड के नाम से वो एप्लीकेशन है, तो उसको आप क्या कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो। वहीं से आप 2021 का 6 मंथ की सब्सक्रिप्शन, 12 मंथ्स की सब्सक्रिप्शन या फिर 2 साल की सब्सक्रिप्शन जो है वो आप बाय कर सकते हो। और आपको ऐप किस तरह से डाउनलोड करना है, या तो आप करियर्स क्लाउड सर्च कर लें अपने गूगल प्ले स्टोर पे, या फिर आप क्या कर सकते हो कि इसी वीडियो के नीचे एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, उस डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी आप क्या कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो ऐप को। तो गाइस फटाफट ऐप को डाउनलोड कर लें और 2021 के प्लान को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम उसमें बहुत ही अच्छी अच्छी चीजें आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। जैसे कि आपको Daily Current Affairs की पीडीएफ मिला करेगी। तो कितना आसान है कि आप Daily Current Affair PDF से रिवाइज कर सकते हैं, मतलब आपको थ्योरेटिकल Current Affairs और क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में उसी दिन के Current Affairs जो है वो मिलेंगे। नेक्स्ट होगा weekly PDF section. Weekly PDF में आपको जितने भी Current Affairs होंगे वो वीक वाइज अरेंज किए गए हैं ताकि आप उसको रिवाइज कर सकें अच्छे से। वीकली टेस्ट होगा जो कि आप अपने आप को इवेल्युएट कर सकते हो कि मुझे कितना Current Affairs याद रह रहा है, और अगर जरूरत है तो आप दोबारा से फिर से रिवाइज कर सकते हो। मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन है दोस्तों मंथली पीडीएफ का सेक्शन, जिसमें हम आपको अलग अलग तरह की पीडीएफ्स प्रोवाइड करते हैं। जैसे कि पहली पीडीएफ है जिसमें हम आपको पूरे महीने के थ्योरेटिकल Current Affairs प्रोवाइड करते हैं। अगली पीडीएफ में हम आपको जितने भी थ्योरेटिकल Current Affairs हैं वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में प्रोवाइड करते हैं ताकि आप उसको आराम से रिवाइज कर सकें। नेक्स्ट है पॉकेट पीडीएफ, जो कि नाम से पता लग रहा है कि आप इन Current Affairs को जल्दी जल्दी से रिवाइज करने के लिए इस पीडीएफ का यूज कर सकते हो। नेक्स्ट है बैंकिंग, फाइनेंस और इकोनॉमी पीडीएफ, खास करके उन बच्चों के लिए तैयार करते हैं जो बैंकिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और वो एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें बैंकिंग अवेयरनेस की नॉलेज जो है वो पूछी जाती है। Next top 100 Current Affairs, मतलब टॉप 100 Current Affairs आपको दिए जाएंगे उसी महीने के, और वो भी बहुत ही ज्यादा सिलेक्टेड होंगे क्योंकि टॉप 100 हैं, और वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में दिए जाएंगे ताकि आप उसको फटाफट रिवाइज जो है वो कर सकें। तो ये सारी चीजें आपको हर महीने मिलेंगी। तो आप एप्लीकेशन डाउनलोड करके उसमें जो भी आप सब्सक्रिप्शन लोगे उसके अकॉर्डिंग आपको ये मिल जाया करेगा।
लेकिन ये बहुत ही कम दाम पे हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं और 10% इसके ऊपर एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी दे रहे हैं। और वो 10% डिस्काउंट आपको कैसे मिलेगा? अगर आप इस कोड को यूज करते हो ash10 को, तो आपको एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट जो है वो जरूर मिल जाएगा। तो हम स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो जो कि 17 और 18 January के Current Affairs बेस्ड है। और गाइज याद रखना है, वीडियो को क्या करना है, आपने लाइक करना है और वीडियो को शेयर कर देना है। तो स्टार्ट करते हैं आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन की तरफ और ये रहा पहला question. Which organization launched the fifth edition of Adaptation Gap Report 2020? Adaptation Gap Report 2020 किस ऑर्गेनाइजेशन ने इसको लॉन्च किया है? फिर इसके बारे में बात करेंगे कि ये अडेप्टेशन गैप रिपोर्ट एक्चुअल में है क्या। तो ये जुड़ी हुई है इन्वायरमेंट से। तो अगर इन्वायरमेंट से जुड़ी हुई है दोस्तों, तो यहां से आंसर क्लियर है कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने इसको जो है वो रिलीज किया होगा। तो फटाफट बताएंगे कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में जो है वो मैं बात कर रहा हूं। तो यस, सब बच्चे जो है वो आंसर बिल्कुल सही दे रहे हैं। तो आंसर क्या है इसका? यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंट प्रोग्राम की तरफ से इसको लॉन्च किया गया, इस रिपोर्ट के बारे में बताया गया है। तो क्या बताया गया इसमें? इसमें बताया गया है कि किस तरह से जो ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, किस तरह से ग्लोबल वार्मिंग से जो कॉस्ट है, एनुअल कॉस्ट जो हर कंट्री की क्या हो रही है, बढ़ रही है, क्योंकि उसको ठीक करने में एनवायरनमेंट को या फिर उससे बचने के लिए हमें जो है वो क्या करना पड़ रहा है, खर्च जो है वो बहुत ज्यादा करना पड़ रहा है। और ये प्रेडिक्टेड है कि 2050 तक वो खर्चा जो है वो 4 गुना हो जाएगा। ये अडेप्टेशन है कि हम क्लाइमेट को अडेप्ट करने के लिए, नए तरह के क्लाइमेट को अडेप्ट करने के लिए हमें बेसिकली इतना खर्चा जो है वो करना पड़ेगा। तो ये गैप है अडेप्टेशन गैप रिपोर्ट, तो यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की तरफ से दी गई है। तो आप देख सकते हो climate change adaptation cost to at least quadruple for developing countries in 3 decades, fifth United Nations adaptation gap report 2020। तीन डेकेड्स मतलब 30 सालों के अंदर, आप 2020 जो है वो जा चुका है, तो 30 सालों के बाद मतलब 2050 में ये आपको 4 गुना ज्यादा खर्च करना पड़ेगा आपको ग्लोबल वार्मिंग के ऊपर। ये जो है वो चेतावनी दी है यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की तरफ से। तो आप यहां पे देख सकते हो कि 4 गुना खर्चा जो है वो बढ़ जाएगा और बहुत सी कंट्री जो है वो पेरिस क्लाइमेट से बहुत ज्यादा पीछे हैं, वो उसको अपना ही नहीं रही हैं। इवन उन्होंने साइन कर दिया है, सिग्नेटरी हैं वो, लेकिन फिर भी उसको नहीं अपना रही हैं। और खास करके nations have successes in planning and implementation, काफी नेशन जो है वो प्लान और इंप्लीमेंटेशन करने में सक्सेसफुल हुए हैं, लेकिन खास करके डेवलपिंग कंट्रीज जैसे कि एशियन कंट्रीज हो गई, अफ्रीका हो गई, इवन हम अपना प्यारा भारत भी अगर ले लें तो वो भी जो है वो पेरिस एग्रीमेंट को बहुत अच्छे तरीके से जो है वो इंप्लीमेंट नहीं कर पा रहा। तो ये बताया गया है कि 2050 तक जो खर्चा जो है वो क्या हो सकता है, डबल हो सकता है। तो आपने याद रखना है यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का जो हेडक्वार्टर है वो नैरोबी है और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जो है वो यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के वो कौन है, इंगर एंडरसन। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये अडेप्टेशन रिपोर्ट के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन के ऊपर। Who unveiled India's first indigenously designed and developed driverless metro car?
तो रिसेंटली मोदी जी ने एक ड्राइवरलेस मेट्रो जो है वो लॉन्च की थी, वो दिल्ली मेट्रो की थी, मेजेंटा लाइन के ऊपर की थी। लेकिन यहाँ पे बात हो रही है ड्राइवरलेस मेट्रो कार की, और ये किसने जो है वो लॉन्च की है, किसने जो है वो आ, इंडिया की तरफ से इसको डिजाइन और डेवलप किया गया था, लेकिन किसने इसको लॉन्च किया है, तो हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह जी, उन्होंने इसको लॉन्च किया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, पीछे आप ड्राइवरलेस कार जो है वो आप देख सकते हो, और बहुत ज्यादा सक्षम है और ये आपको बहुत ज्यादा सहूलतें प्रोवाइड करेगी। खास करके ये अभी लॉन्च किया गया महाराष्ट्र में, तो इसलिए ये मुंबई मेट्रो के लिए बहुत ही ज्यादा सक्षम होगी। और रक्षा मंत्री Shri Rajnath Singh ji unveils India's first indigenously designed and developed driverless metro car. तो आप यहां पे देख सकते हो driverless metro car being manufactured by BEML for Mumbai Metropolitan Region Development Authority. ये मुंबई के लिए स्पेशली बनाया गया क्योंकि वहां पे पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, तो उसके लिए इसको तैयार किया गया है। और इसमें सेवन फाइव सेवेंटी सिक्स कार्स की जो है वो जरूरत है, जो कि January 2024 तक ये प्रोजेक्ट जो है पूरा कर दिया जाएगा। और छह कार्स के एक मेट्रो ट्रेन सेट बनाया जाता है जिसमें 2280 मतलब 2280 पैसेंजर बैठ सकते हैं, स्टेनलेस स्टील की बनी होती है। तो ये मेट्रो कार्स आपको एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने में लोकली आपको क्या करेंगे, हेल्प करेंगी। तो छह कार्स को जोड़ के एक सेट बनाया जाता है और उस सेट में टोटल 2280 पैसेंजर्स को एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसफर किया जा सकता है। और ये ड्राइवरलेस है, मतलब इसमें सीसीटीवी कैमरास के थ्रू इसको ऑपरेट किया जाता है। तो रिसेंट मैं आपको न्यूज बता ही चुका हूं, first ever driverless train operation जो है वो दिल्ली मेट्रो में स्टार्ट हो गया है। 38 किलोमीटर मजेंटा लाइन के ऊपर हो चुका है ये। जनकपुरी वेस्ट से ये चलेगी, बोटेनिकल गार्डन तक पहुंचेगी। तो याद रखना ये नोएडा तक पहुंचती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। Which country has the world largest transnational community according to the International Migration 2020 report? फिर से एक रिपोर्ट आ गई, एक अडेप्टेशन रिपोर्ट कर चुके हैं, अब आ गई इंटरनेशनल माइग्रेशन रिपोर्ट 2020, जिसमें ट्रांसनेशनल कम्युनिटी जो है वो पूरे वर्ल्ड की लार्जेस्ट है। कहने का मतलब है कि वो पैदा तो किसी और कंट्री में हुए हैं लेकिन रह किसी और कंट्री में रहे हैं। तो ऐसी कंट्री कौन सी है जिसमें सबसे ज्यादा लोग जो हैं वो बाहर रह रहे हैं और पैदा वो उस कंट्री में हुए हैं? तो आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर होगा ट्रांसनेशनल कम्युनिटी का इंडिया। तो याद रखना है आंसर क्या होगा, इंडिया। और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में मार्क कर लें, At 18 million, India has the world largest diaspora population report International Migration 2020 highlights. और याद रखना है ये यूनाइटेड नेशंस की तरफ से दी गई है वो रिपोर्ट। और यूनाइटेड नेशन की कौन सी एजेंसी है? यूनाइटेड नेशन का एक डिपार्टमेंट है, department of economic and social affairs, उनकी तरफ से ये रिपोर्ट जो है वो प्रकाशित की गई है। और उसमें बताया गया क्योंकि ऑलरेडी इंडिया की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, ज्यादा है तो इसका मतलब उनका जो डायस्पोरा है वो भी बाहर ज्यादा रह रहा होगा, तो बाय डिफॉल्ट इंडिया का रैंक जो है वर्ल्ड लार्जेस्ट ट्रांसनेशनल कम्युनिटी के अंदर आगे आएगा। और इंटरनेशनल माइग्रेशन रिपोर्ट जो है मैं बता चुका हूं, United Nation Department of Economic and Social Affairs की तरफ से दिया गया है। और 2000 से लेकर 2020 तक, मतलब इन 20 सालों के अंदर India size of migrant population abroad saw the largest gain, सबसे बड़ा पॉपुलेशन का जो फॉरेन गेन है वो इंडिया को मिला है, क्योंकि इंडिया के लोग बहुत ज्यादा बाहर जो हैं वो रह रहे हैं, लेकिन पैदा वो इंडिया में हुए थे, तो इसी को हम कहते हैं ट्रांसनेशनल कम्युनिटी। तो याद रखना है इंडिया का रैंक जो है वो माइग्रेशन रिपोर्ट में सबसे ऊपर है। और दूसरा स्थान जो इसमें आया है वो मैक्सिको का आया, आप देख सकते हो ऑप्शन में आपको मिलेगा मैक्सिको, तो मैक्सिको का स्थान जो है वो सेकंड नंबर पे है। और तीसरा स्थान जो है वो रशिया का है, थर्ड स्थान जो है वो रशिया का है। तो रिसेंट रिलेटेड न्यूज थी इससे रिलेटेड कि इंटरनेशनल माइग्रेंट्स डे कब मनाया जाता है। इंटरनेशनल माइग्रेंट डे मनाया जाता है एटीन्थ ऑफ दिसंबर। दोस्तों याद रख लें, international migrant day eighteenth of December, ताकि फुल प्रोटेक्शन और ह्यूमन राइट्स हो माइग्रेंट्स के। ऐसे नहीं कि हम किसी और कंट्री में चले गए तो हमारे ह्यूमन राइट्स जो वो खत्म हो गए, ऐसा नहीं है, तो आपको वहां पे भी फुल प्रोटेक्शन जो वो मिलेगी। नेक्स्ट, इंटरनेशनल माइग्रेशन आउटलुक 2020 में India emerged as the second largest source country both in terms of the total inflow and the new migrants to OECD countries during 2018। ये याद रख लेना है कि सबसे ज्यादा लोग OECD कंट्री में इंडिया से गए हैं और वहां पे रह भी जो है वो इंडिया में, इंडिया से ही रहे हैं। तो ये याद रखना है आपने, OECD कंट्रीज की बात हो रही है यहाँ पे। इंटरनेशनल माइग्रेशन आउटलुक रिपोर्ट 2020 थी, ये रिपोर्ट का नाम है इंटरनेशनल माइग्रेशन 2020 और याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, who has been elected as the new chairman of Telecom Equipment and Services Export Promotion Council. तो अपॉइंटमेंट है तो by default most important question है कि किसको चुना गया है as a chairman Telecom Equipment Services Export Promotion Council का। तो सब बच्चे आंसर देंगे, मैं सबका चैट बॉक्स चेक कर रहा हूं कि कौन-कौन से बच्चे जो है वो आंसर दे रहे हैं। एक हिंट देता हूं आपको कि वो पहले सेक्रेटरी थे इसी डिपार्टमेंट के, मतलब मैं आपको बता देता हूं कि वो सेक्रेटरी थे इसी डिपार्टमेंट के। तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर है इसका संदीप अग्रवाल। तो नाम को याद कर लें, संदीप अग्रवाल। ये क्या होगा, नए चेयरमैन जो है वो बनाए गए हैं। श्यामल घोष जो है वो पुराने थे, मतलब वो रिटायर हो गए। एम एम कुट्टी आपको पता है कि वो जो हमारा एयर क्वालिटी मैनेजमेंट एक चेयर पर्सन्स का ग्रुप बना है उसके हेड कौन है, एम एम कुट्टी हैं। और पीडी वाघेला शायद आपको पता होगा ट्राई के क्या है, हेड हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो संदीप अग्रवाल को अपॉइंट किया गया टीईपीसी चेयरमैन। टीईपीसी का मतलब है यहाँ पे the Telecom Equipment and Services Export Promotion Council. तो याद रखना है, संदीप अग्रवाल का नाम याद रखेंगे। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में, last question, Indian Army annually celebrates the Army Day on dash to honour the contribution and sacrifices of the Indian soldiers.
जो आ, हमारे जो सेना है उन्होंने जान दे दी है हमें बचाते हुए, देश को बचाते हुए, तो उनकी सर्विसेज और उनकी कंट्रीब्यूशन को सेलिब्रेट करने के लिए हम इंडियन आर्मी डे जो है वो मनाते हैं, हर साल मनाते हैं। इस बार seventy third Indian army day जो है वो सेलिब्रेट किया गया। कब किया गया? तो आंसर सब बच्चे सही दे रहे हैं। आंसर क्या होगा इसका? फिफ्टींथ January को हमने इसको सेलिब्रेट किया। तो याद रखना है फिफ्टींथ January 2021 को seventy third Indian army day celebrate किया गया। क्यों हम फिफ्टींथ January को सेलिब्रेट करते हैं? फिफ्टीन January को इसलिए क्योंकि लेफ्टिनेंट जनरल के एम करियप्पा को अपॉइंट किया गया था as first Indian commander in chief of Indian army. याद रखना आपने। और मैंने आपको बताया था फोर्टीन January को हम मनाते हैं वेटरन्स डे, वो भी इन्हीं के नाम से, के एम करियप्पा के नाम से, क्योंकि वो फोर्टीन जैन 1953 में रिटायर हुए थे। तो देखो कितनी चीजें आप एक ही क्वेश्चन से सीख सकते हैं। और फिफ्टीन जैन 2021 में सेवेंटी थर्ड आर्मी डे मनाया गया था। और इसी दिन भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस ने कैंपेन लॉन्च किया, weather it like Indian army, dedicated to the personnels of Indian armed forces. तो ये भी आप याद रख सकते हैं, खास करके जो बैंकिंग के बच्चे हैं वो इस चीज को याद रखेंगे। तो नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन के ऊपर, और यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन के क्वेश्चंस खत्म होते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन की तरफ चलते हैं। और उसमें पहला क्वेश्चन है डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे, जो कि हमारे यूनियन मिनिस्टर हैं स्किल डेवलपमेंट के, launch the third phase of Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana 2020-21 in dash districts. According to the Hindu, ये हिंदू से कवर किया गया है क्वेश्चन है, और आपने बताना है कि कितनी डिस्ट्रिक्ट्स में इसको जो है वो स्टार्ट किया गया। वैसे तो टोटल 717 डिस्ट्रिक्ट्स में इसको स्टार्ट करना है, लेकिन फिलहाल जो है वो इसको कितनी डिस्ट्रिक्ट्स में स्टार्ट किया गया। और आपको पता होना चाहिए ये 2015 में इस स्कीम को स्टार्ट किया गया था, 2015 में एक साल के लिए 2016 तक, फिर 2016 से लेके इसको 20 तक। अब तीसरा फेज 3.0 का मतलब है तीसरा फेज जो है वो स्टार्ट किया गया 2021 के लिए। और आंसर क्या होगा इसका? 600 डिस्ट्रिक्ट्स में के लिए इसको स्टार्ट किया गया। तो आप यहाँ पे देख सकते हो यूनियन मिनिस्टर हमारे स्किल डेवलपमेंट के डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे, और उन्होंने इसका जो है वो उद्घाटन किया। और इसमें क्या होता है, इसमें स्किल डेवलपमेंट के ऊपर काम होता है। इसमें ज्यादा से ज्यादा युवाओं को स्किल डेवलपमेंट के ऊपर फोकस किया जाता है ताकि उनका लाइवलीहुड और भी बेहतर बनाया जा सके। तो मैं बता चुका हूं कौशल विकास योजना का पहला और दूसरा वर्जन किस किस ईयर में स्टार्ट हुआ। और इसमें अब तीसरा वर्जन स्टार्ट किया गया जिसमें 8 लाख कैंडिडेट्स को हमने क्या करना है, स्किल प्रोवाइड करनी है। 948 करोड़ रुपीस का इसके ऊपर खर्च किया गया। और मेन जो लाइन है वो क्या है, आत्मनिर्भर भारत, जिसके थ्रू हमने आत्मनिर्भरता हासिल करनी है, सेल्फ रिलायंट हमने बनना है। और एक memorandum of understanding recently sign हुआ था मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग के बीच में और ministry of skill development and entrepreneurship के बीच में फॉर स्किलिंग, रीस्किलिंग और upskilling of man power in the port maritime sector. तो by default ministry of shipping sign कर रही है, तो किसके लिए कर रही होगी कि स्किल डेवलपमेंट करनी है, जो ऑलरेडी स्किल्ड है उनको रीस्किल करना है, उनकी स्किल को और ऊपरले पायदान पे लेके जाना है और वो दोबारा से किया जा सकता है किसके द्वारा, ministry of skill development and entrepreneur, और वो मैरीटाइम सेक्टर के लिए अचीव करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं फटाफट। Union minister of science and technology जो कि हर्षवर्धन जी हैं, inaugurated a new institute of national institute of science communication and policy research in which state और यूटी। तो क्या आंसर होगा? हर्षवर्धन जी ने इसको लॉन्च किया है और मैं आपको एक हिंट देता हूं इसमें कि दो इंस्टीट्यूट्स को कंबाइन करके इसको लॉन्च किया गया है। मतलब दो इंस्टीट्यूट ऑलरेडी एग्जिस्टिंग फॉर्म में थे तो उसको कंबाइन किया गया, फिर इसको क्या किया गया, एक इंस्टीट्यूट में कन्वर्ट किया गया। तो आप बताएंगे किसकी मैं बात कर रहा हूं और वो दो इंस्टीट्यूट किसके थे, दोनों के दोनों सीएसआईआर के थे, दोनों के दोनों सीएसआईआर के थे, ये भी आप याद रख सकते हो। और सीएसआईआर का जो इंस्टीट्यूट था that is council of scientific and industrial research, अब दोनों को कंबाइन करके अब नया जो खोला जा रहा है वो कहां पे, न्यू दिल्ली के अंदर इसको खोला गया। तो आप यहां पे देख सकते हो सीएसआईआर का national institute of science communication and policy research merge कर दिया गया दो इंस्टीट्यूट्स को, दोनों के नाम मैं आपको बताऊंगा। और ये उद्घाटन किसने किया, डॉक्टर हर्षवर्धन जी ने किया, जो हमारे हेल्थ मिनिस्टर भी हैं, अर्थ साइंसेज के मिनिस्टर भी हैं, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के भी हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कौन कौन से दो इंस्टीट्यूट थे, national institute of science communication and information resources, next national institute of science technology and development studies. तो दोनों को मर्ज करके अब नया खोल दिया गया है। इसके पीछे टारगेट था कि एक और एक इंस्टीट्यूट को मर्ज करके दो नहीं बनेगा, वो एक और एक को मर्ज करके कितना बनेगा, इलेवन बनेगा, not two. With a vision to become globally respected think tank as a resource center for understanding science, technology, innovation, policy research and communication. ताकि हम पूरे वर्ल्ड लेवल पे जाने जाएं कि हमारा जो सोच का पायदान है वो सबसे ऊपर है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी की हमें समझ है और हम उसी के थ्रू अपनी पॉलिसी को इंप्लीमेंट करते हैं। तो ये सारी चीजें आपने याद रखनी है। और मेन इसमें क्वेश्चन क्या है, डॉक्टर हर्षवर्धन नाम जो है इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आते हैं doctor Harshvardhan inaugurated Doppler weather radar in which state और स्टेट्स। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये जो डॉपलर वेदर रडार है ना, ये काम करती है स्टॉर्म्स को मापने में, मतलब जो लाइक बहुत ज्यादा हैवी रेनफॉल होने वाली है उस जगह पे, तो ये प्रेसिपिटेशन को देख लेता है। जब ये प्रेसिपिटेशन को जांच लेता है कि इस जगह पे इतनी बारिश होने वाली है, तो हम पहले ही सावधानी जो है वो रख सकते हैं। तो ये दो स्टेट्स में बेसिकली खोला गया है। तो आंसर क्या होगा, बोथ बी एंड सी, मतलब उत्तराखंड में और एक हिमाचल प्रदेश में, तो दोनों ही जगह पे इसका इनॉग्रेशन किया गया है। और आपको पता होना चाहिए कि उत्तराखंड में कहां पे खोला गया, उत्तराखंड में मुक्तेश्वर में और हिमाचल प्रदेश में कुफरी में, शिमला के पास कुफरी में इसको खोला गया है। तो यहां पे देख सकते हैं Harshvardhan inaugurates Doppler Harshvardhan weather radars at Mukteshwar Uttarakhand and Kufri Himachal Pradesh. तो यहां पे देख सकते हो ये दो आपको यहां पे मिल जाएंगे। तो ये बेसिकली इसीलिए खोले गए हैं ताकि वहां पे वेदर सिस्टम को समझने में हेल्प मिले और वहां से हम जो हम कह सकते हैं कि एकदम से बारिश हो जाती है, बहुत ज्यादा हो जाती है, बाढ़ आ जाती है, तो उससे यहाँ पे बचा जा सकता है। तो ये वेदर कंडीशंस बताती है लाइक स्टॉर्म्स और हैवी रेनफॉल। और इसी में thirty second edition of जो हमारा मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है उसकी हिंदी पत्रिका जो है वो लॉन्च की है, जिसका नाम है मौसम मंजूषा। तो इसको भी आप याद रखेंगे, मौसम मंजूषा जो किसने लॉन्च किया, डॉक्टर हर्षवर्धन जी ने लॉन्च किया है। और इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ये 146 फाउंडेशन डे था फिफ्टींथ ऑफ January को, इसीलिए इसका उद्घाटन किया गया। और आईएमडी के बारे में दोस्तों आप याद रख सकते हो, इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली है, डायरेक्टर जनरल जो है वो मृत्युंजय मोहापात्रा हैं, मृत्युंजय मोहापात्रा। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों, इंडियन आर्मी है साइंड यूएसडी 20 मिलियन, मतलब ऑलमोस्ट 140 करोड़ का एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है। किस कंपनी के साथ किया है, जिसमें हम high altitude variant of indigenous Switch unmanned aerial vehicle जो है वो हमें मिलेंगे। मतलब हमने कंपनी के साथ टाई अप किया है जो हमें स्विच अनमैंड एरियल व्हीकल जो है वो बना के देगी। और वो कौन सी कंपनी की हम यहाँ पे बात करें, मतलब एक तरह से आप सिंपल वर्ड्स में कह सकते हो वो हमें ड्रोन्स जो हैं वो बना के देगी। तो फटाफट बताएंगे किस कंपनी की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ। यस गाइस, मैं आपके आंसर की वेट कर रहा हूँ। ये 20 मिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट है, मतलब बहुत ही ज्यादा कॉस्ट है 140 करोड़ की। और ये कंपनी है आइडिया फॉर्ज। तो नाम को याद कर लें, आइडिया फॉर्ज आपने बहुत कम बार सुना होगा। आइडिया फॉर्ज ये मुंबई बेस्ड कंपनी है, तो याद कर लें आइडिया फॉर्ज। तो यहाँ पे आप देख सकते हो idea forge, create and inspire, और डिफेंस मिनिस्ट्री आप कह सकते हो या इंडियन आर्मी आप कह सकते हो, उनके साथ ये टाई अप हुआ है स्विच ड्रोन्स बनाने के लिए। स्विच ड्रोन्स मतलब आप देख सकते हो इस तरह के ड्रोन जो है वो बनाएंगे जो कि फ्लैट होंगे और ये अनमैंड होंगे, लेकिन इसमें एक फैसिलिटी है कि एक बंदा इसको कैरी भी कर सकता है, मतलब एक इंडिविजुअल जो है वो इसको चला भी सकता है। और याद रखना है has the highest time on target compare to other unmanned on its class, मतलब इसी तरह के अगर और ड्रोन्स को आप देखोगे तो सबसे अच्छी क्वालिटी का ड्रोन आपको यहाँ पे मिलेगा। तो Switch is a fixed wing vertical take off and landing unmanned aerial vehicle, जहां पे अगर हालात खराब हैं, एल्टीट्यूड बहुत ज्यादा है, हार्श इन्वायरमेंट्स है, तो उसमें भी ये टेक ऑफ या लैंड जो है वो कर सकता है, यही इसकी खासियत है। तो ये आइडिया फॉर्ज जो है वो बनाएगी। Idea Forge to become the largest manufacturer of India of drones for homeland security, defence and industrial application. तो इस कंपनी का नाम याद कर लें। तो ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग में सबसे आगे नाम जो है वो किसका है, आइडिया फॉर्ज का। नेक्स्ट आते हैं, which bank ties up with the Neo to issue prepaid cards, Neo Bharat payroll card for MSMEs. तो micro small and medium enterprises के लिए एक नियो कार्ड्स जो हैं वो लॉन्च किए जा रहे हैं, जिसको नाम दिया गया नियो भारत पेरोल कार्ड। वो किस बैंक के साथ ये नियो बैंक मिलके जो है वो इसको लॉन्च कर रहा है। तो आंसर क्या होगा इसका, फटाफट बच्चे कमेंट मतलब चैट बॉक्स में बताएं, और मैं सबके आंसर जो है वो क्या कर रहा हूं, चेक कर रहा हूं कि कौन कौन आंसर दे रहा है, और आपके क्वेश्चंस के आंसर भी करता जा रहा हूं। तो आंसर क्या होगा इसका, आंसर होगा आईसीआईसीआई। तो याद रखना है आंसर क्या होगा, आईसीआईसीआई। और ये एमएसएमईज के जो ब्लू कॉलर वर्कर्स हैं, मतलब जो उस कंपनी के अंदर लोग काम करते हैं, उनको सैलरी देने में भी काम आएगा, और वो अपनी सैलरी के हिसाब से उस कार्ड से अपने पेमेंट्स जो है वो निकाल भी सकते हैं। इसमें free accidental death insurance cover जो है वो किया गया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ICICI bank ties up with the Neo bank to issue prepaid card, Neo Bharat payroll card for MSMEs. तो इस तरह का वो दिखता है, आप यहाँ पे देख सकते हो, लॉन्चिंग इवेंट की ये पिक्चर है।
तो यहाँ पे देख सकते हो ब्लू कॉलर वर्कर्स, मतलब जो उस फैक्ट्री के अंदर काम कर रहे हैं उनके लिए है। और इससे क्या होगा, ये जो एमएसएमईज हैं वो सैलरी सीधा ही इन वर्कर्स के आ, कार्ड में डाल सकती हैं, सीधा ही मतलब इनके कार्ड के साथ डाल सकती हैं और कार्ड जो है वो एक अकाउंट के साथ क्या होगा, लिंक होगा। तो वो कार्ड को अपने हिसाब से जो है वो यूज कर सकते हैं, इनको कार्ड मिल जाएगा वो। और इसमें the card allows the individual to receive fund up to rupees one lakh into the card account, मतलब एक लाख रुपए तक जो है वो कार्ड के थ्रू आप पैसे को निकाल सकते हो। मतलब ये कार्ड इनको मिल जाया करेगा और सैलरी बेस्ड ये कार्ड होगा। मतलब सिंपली है कि ये कार्ड में कुछ ऑलरेडी अकाउंट में पैसा डला होगा तो वो कार्ड सीधा इनको दे दिया जाएगा। The card holder also get a free accidental death insurance cover, तो ये भी इसमें दिया जा रहा है। लेकिन हमारे लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट आईसीआईसीआई बैंक एमडी और सीईओ कौन है, संदीप बख्शी हैं। टैगलाइन हम है ना ख्याल आपका, तो याद रखेंगे इसको। और अबाउट नियो, नियो के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन है, विनय बागरी। तो दोनों चीजों को याद रखना है। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगला question, for which class of students memorandum of understanding was signed between NIC and CBI CBSE for Collab CAD software and support for training for students and faculty in engineering graphics curriculum across CBSE affiliated schools. तो देखो कितना बड़ा क्वेश्चन और कितना डिफिकल्ट क्वेश्चन आपको लग रहा होगा, लेकिन क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है। एक सॉफ्टवेयर है जिसका नाम है कोलैब कैड। तो याद रखना है ये 2D graphics 3D graphics को इनोवेशन टूल की तरह आप इसको यूज कर सकते हो। ये एनआईसी और सीबीएसई ने मिलके जो है वो क्या किया है, एक टाई अप किया है। और यहाँ पे एनआईसी का मतलब है नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर, क्योंकि उन्होंने ही इस सॉफ्टवेयर को डेवलप किया है। तो आ, इसमें कौन सी कक्षा के बच्चों को जो है वो ग्राफिक्स की ट्रेनिंग दी जाएगी, जो हमारी फैकल्टी होगी इंजीनियरिंग ग्राफिक्स की, तो उनको ट्रेनिंग दी जाएगी ताकि वो इसका ज़्यादा से ज़्यादा इस सॉफ्टवेयर का यूज़ कर सकें। तो वो होगा कहाँ पे, सीबीएसई एफिलिएटेड स्कूल्स में, और एनआईसी के साथ ये टाई अप हुआ कि वो इस सॉफ्टवेयर को सीबीएसई स्कूल्स में चलाएं। लेकिन कौन सी कक्षा के छात्रों की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे दोस्तों बात कौन सी कक्षा के हो रही है, यहाँ पे बात हो रही है टेंथ से लेके ट्वेल्थ तक के बच्चों की बात हो रही है। तो याद रखना है टेंथ से लेके ट्वेल्थ, क्योंकि वहीं जाएंगे ना आगे, मतलब प्लस टू खत्म हो जाएगी तो इंजीनियरिंग कॉलेज में जाएंगे, तो इसका मतलब टेंथ से लेके प्लस टू के करिकुलम में इसको ऐड करने की सिफारिश जो है वो कर दी गई है। तो यहाँ पे एक सॉफ्टवेयर को लॉन्च करने के लिए, उसकी बुकलेट लॉन्च करने के लिए चार इंस्टीट्यूशंस थी। एनआईसी था, नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर था, यहाँ पे ministry of electronics and information technology थी, सीबीएसई था, centre board of secondary education, और मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन थी, और साथ में नीति आयोग भी था। तो ये सारी इंस्टीट्यूशंस ने मिलकर जो है वो इस सॉफ्टवेयर को लॉन्च किया है। तो ये एक ई बुक लॉन्च किया कि किस तरह से इसको यूज करना है और स्टूडेंट्स और प्रोफेशनल्स के लिए इसको ओपन कर दिया गया है। तो याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
और दोस्तों याद रखना है ये पहला इंडिजीनियस टूल है जो इंडिया में तैयार हुआ है और नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर ने इसको तैयार किया किस पार्टनरशिप के साथ? Mumbai based Bhabha atomic research centre and Thiruvananthapuram based Vikram Sarabhai space centre, दोनों की मदद से जो है वो एनआईसी ने इसको तैयार किया है। और ये टू डी ड्राफ्टिंग और थ्री डी प्रोडक्ट डिजाइन में बहुत ही काम आता है और अटल टिंकरिंग लैब के जो स्टूडेंट्स हैं वो ऑलरेडी जो है वो इस तरह का प्लेटफॉर्म जो है वो यूज कर रहे हैं, जो कि स्कूल्स में ऑलरेडी एक्टिव है। काफी स्कूल्स में अटल टिंकरिंग लैब जो है वो बन चुकी हैं। तो उसमें थ्री डी डिजाइन, नई टेक्नोलॉजी से आप डिजाइन जो है वो कर सकते हो और बच्चों का जो क्रिएटिवनेस है वो आगे बाहर आ सकती है। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगला question, which ship builders company has signed USD 12.7 million contract with the government of Guyana for the construction of an ocean going vessel? तो वेसल्स बनाने के लिए कौन सी शिप बिल्डर्स, इंडिया की कौन सी शिप बिल्डर कंपनी ने गवर्नमेंट ऑफ गुयाना के साथ जो है वो कॉन्ट्रैक्ट किया है जो उनको वेसल्स बना के देंगी, और वो कंपनी कौन सी है? वो है garden reach ship builders and engineers. Garden reach ship builders and engineer, इस कंपनी ने टाई अप किया है किसके साथ? गवर्नमेंट ऑफ गुयाना के साथ। तो याद रखना है गवर्नमेंट ऑफ गुयाना के साथ किसके वेसल्स बनाने के लिए, शिप वेसल्स बनाने के लिए टाई अप किया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो गुयाना का मैप, और जहां पे आप देख सकते हो उसकी कैपिटल जॉर्ज टाउन आपको मिल जाएगा और साउथ अफ्रीका में मिल जाएगा। कुछ ही दिन पहले हमने सूरीनाम किया था, आपको याद होगा, अभी हम कर रहे हैं गुयाना के बारे में। और ओशन गोइंग वेसल की खासियत क्या है कि ये ऑलमोस्ट 100, 1700 टन्स का वेट जो है वो कैरी कर सकते हैं और ये कोस्टल और रिवराइन एरियाज में गुयाना में यूज किया जाएगा। और जीआरएसई ऐसा फर्स्ट इंडियन शिपयार्ड है जो 100 वॉरशिप्स जो है वो ऑलरेडी बना चुका है। तो ये जीआरएसई की खासियत है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे? कलकत्ता, वेस्ट बंगाल, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। गुयाना दोस्तों याद रखना है, प्रेसिडेंट इरफान अली है, मेरे ख्याल से नाम याद रहेगा। कैपिटल जॉर्ज टाउन है और करेंसी जो है वो डॉलर है, गुयानीज डॉलर है। और कैपिटल जरूर याद रखें जॉर्ज टाउन। और ये आप देख रहे हो साउथ अमेरिका का मैप, इधर वेनेजुएला आपको मिलेगा, नीचे ब्राजीलिया मिलेगा, ब्राजीलियन मिलेगा और इधर आपको सूरीनाम मिल जाएगा। तो नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगले सेक्शन के ऊपर जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन है और उसमें पहला क्वेश्चन है India and which country signed MOU to boost cooperation in the field of information and communication technology. तो सिंपल क्वेश्चन सिंपल आंसर होना चाहिए। इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के लिए हमने कौन सी कंट्री के साथ जो है वो टाई अप किया है? तो फटाफट बताएंगे सब बच्चे आंसर क्या होना चाहिए इसका। यस, सब बच्चे आंसर फटाफट बता रहे हैं, आंसर क्या होगा इसका? जापान होगा दोस्तों। क्या होगा? जापान। और ये आपस में दोनों कंट्रीज के जो रिलेशन है वो भी क्या करेगा? इंप्रूव करेगा। और इसको रविशंकर प्रसाद जी की तरफ से साइन किया गया क्योंकि ये किससे रिलेटेड है? इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन से रिलेटेड है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो union minister of communication electronics Ravishankar Prasad ji.
नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, which company has become a signatory to climate action hundred plus, focuses on clean energy transition and reduces greenhouse gases emission to achieve the Paris Agreement goals. कौन सी कंपनी जो है वो इनके साथ आके मिल चुकी है क्लाइमेट एक्शन हंड्रेड प्लस के साथ कि अब वो भी पेरिस एग्रीमेंट गोल्स को अचीव करने में साथ देंगी, मतलब वो भी अपने कंपनी के अंदर जो है वो ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशन के ऊपर रोक लगाएंगी। तो मैं कौन सी कंपनी की यहाँ पे बात कर रहा हूँ फटाफट बता देंगे। यस, सब बच्चे आंसर सही दे रहे हैं। आंसर क्या होगा इसका? कोटक महिंद्रा। और Kotak Mahindra asset management company जो है वो ग्लोबल क्लाइमेट एक्शन हंड्रेड प्लस के अंदर ज्वाइन कर चुकी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो Kotak Mahindra AMC, that is asset management company, signs up with the climate action hundred. और ये जो क्लाइमेट एक्शन हंड्रेड प्लस है ये एक आप कह सकते हो कि कैंपेन टाइप है जो 2018 में स्टार्ट किया गया था और 2023 तक ये चलेगा, जिसमें हमने ग्रीन हाउस गैसेस को कम करना है। वो कंपनीज इसमें पार्टिसिपेट करती हैं जो वर्ल्ड लेवल पे ग्रीन हाउस गैसेस को कम करने में जो है वो सहयोग देंगी। तो ये क्लाइमेट एक्शन हंड्रेड प्लस का योगदान रहेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो world largest corporate green house gas emitters take necessary action on climate change, मतलब जो सबसे ज्यादा ग्रीन हाउस गैसेस को बाहर एमिट करते हैं तो उनके लिए क्या किया जाएगा, उनको इसमें ज्वाइन करने के लिए कहा गया ताकि आप उसको क्या कर सको, कम कर सको। और Kotak Mahindra asset management company has become a signatory to climate action hundred plus. तो याद रखना है Kotak Mahindra asset management company, president और मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? नीलेश शाह, लेकिन आपके लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। हेडक्वार्टर मुंबई, महाराष्ट्र। नेक्स्ट आप देख सकते हो फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर कमल मोर मोरारका, तो याद रखना है नाम को, कमल मोरारका, उनका देहांत जो है वो हो गया है। कौन सी स्टेट से बिलोंग करते थे? वैसे जो है ये राजस्थान से बिलोंग करते थे, लेकिन इनका देहांत जो है वो महाराष्ट्र में हुआ है। तो याद रखना है कहाँ से बिलोंग करते थे, राजस्थान से। और चौहत्तर, चौहत्तर ईयर्स के थे, इनका देहांत हो गया है। और कोमल सॉरी कमल जो मोरारका जी हैं ये यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट रहे हैं, prime minister office in Chandrashekhar government 1990 और 1991 के बीच में, क्योंकि चंद्रशेखर जी उस टाइम पे क्या थे, प्राइम मिनिस्टर थे। और 91 में आपको पता है कि पीवी नरसिम्हा राव जी बन चुके थे और ये राज्यसभा के भी मेंबर रह चुके हैं 1988 से 94 तक। राजस्थान से ही ये जनता दल को क्या करते थे, रिप्रेजेंट करते थे, जनता दल को रिप्रेजेंट करते थे। फिर ये समाजवादी जनता पार्टी के भी क्या बनाए गए थे, प्रेसिडेंट बनाए गए थे। लेकिन आपने याद रखना है इनका नाम कमल मोरारका जी। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों वन लाइनर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के ऊपर, और यहाँ पे क्वेश्चन है Singapore based investment opportunities five raises stake in the PNB housing finance to 9.92% from 8.19%। मतलब यहां से क्वेश्चन क्लियर है कि पीएनबी फाइनेंस के अंदर जो है वो अब थोड़ा सा शेयर जो है वो और बढ़ चुका है। सिंगापुर बेस्ड एक इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी फाइव नाम की जो है वो कंपनी है, प्राइवेट लिमिटेड है, उन्होंने जो है वो इसके अंदर अपना स्टेक जो है वो इंक्रीज कर लिया। सिर्फ इतना याद रखना है। लेकिन यहाँ पे पंजाब नेशनल बैंक के बारे में आप थोड़ा सा याद रख सकते हो। पंजाब नेशनल बैंक जो कि नाइनटीन सॉरी 1895 में जो है वो स्टार्ट हुआ था। इसके एमडी और सीईओ एस एस मल्लिकार्जुन राव हैं, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली है, tagline the name you can bank upon. Next, Union Minister Harshvardhan ji dedicated the innovation portal developed by NIF India to the nation. तो जो हर्षवर्धन जी हैं उन्होंने जो हमारा इनोवेशन पोर्टल है जो कि एनआईएफ ने डेवलप किया था, तो उसको देश के नाम जो है वो उन्होंने दे दिया है, मतलब उसको देश के नाम जो है वो उन्होंने कर दिया है। एनआईएफ का मतलब है, NIF stand for National Innovation Foundation की तरफ से इसको डेवलप किया गया था। नेक्स्ट आते हैं, India collected just 10% of the e waste generated in 2018-19 CPCB report. तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है कि ये रिपोर्ट के अंदर बताया गया है कि इंडिया ने जो वेस्ट किया था इतने सालों के अंदर, तो 2019 तक जो है, 2019 में जो कि 2018 में जनरेट हुआ था और 2019 तक मतलब लास्ट तक उन्होंने कितना जो है वो कलेक्ट किया है, तो सिर्फ 10% कलेक्ट किया, बाकी सारा वेस्ट जो है अभी भी जो है वो आप कह सकते हो पूरे देश के अंदर पड़ा हुआ है। तो ये बहुत ही बड़ा जो है वो आप कहोगे वेस्ट है और इसमें 32% जो है वो ई वेस्ट है, जो कि मतलब आप कह सकते हो सिलिकॉन हो सकता है, उसमें लिथियम आयन बैटरीज हो सकती हैं। तो बहुत ही बड़ा वेस्ट है जिसको अभी भी देश को देखना पड़ेगा कि किस तरह से हम ई वेस्ट को कम कर सकते हैं। नेक्स्ट संदीप अग्रवाल, और ये सीपीसीबी क्या होगा? सीपीसीबी का मतलब सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, याद रखना है central pollution control board. Chairman कौन है? श्री शिवदास मीना, बहुत इंपॉर्टेंट है Shri Shivdas Meena. Next Sandeep Agarwal appointed as the new chairman of TEPC बता चुके हैं हम। कोटक महिंद्रा ने क्लाइमेट एक्शन 100 को ज्वाइन कर लिया, ये भी बता चुके हैं। और महेंद्र नाथ पांडे ने लॉन्च किया है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, जिसमें 8 लाख नए युवाओं को जो स्किल प्रोवाइड जो है वो किया जाएगा और इसमें 948 करोड़ रुपीस का खर्चा जो है वो किया जा रहा है। 600 डिस्ट्रिक्ट्स में इसको स्टार्ट किया जा रहा है, टोटल डिस्ट्रिक्ट 717 होंगे। तो बात है 15 और 16 जैन के आंसर देने की बारी आ चुकी है। क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन था who is known as the father of Indian civil service. बहुत ही सिंपल था, आंसर क्या था इसका? लॉर्ड कॉर्नवालिस। और सब बच्चों ने आंसर बिल्कुल सही बताया, लेकिन एक दो बच्चे थे जिन्होंने आंसर जो है वो डलहौजी भी बताया। तो आंसर जो है वो दोस्तों क्या होगा? लॉर्ड कॉर्नवालिस। ऑलमोस्ट 1793 के आसपास इन्होंने सिविल सर्विस का आइडिया जो है वो दे दिया था। और लॉर्ड कॉर्नवालिस ही वो हैं जिन्होंने साथ ही साथ जो है वो जमींदारी system, permanent land revenue system in Bengal जो है वो स्टार्ट किया था। तो वो भी इसी ईयर में जो है वो स्टार्ट हुआ था। तो नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे, और हमारी सीरीज चल रही है एसएससी सीजीएल के सारे क्वेश्चंस को कंप्लीट करना है। Which of the following is not a commercial source of energy. तो ये 2016 का क्वेश्चन है, चार ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं। कमर्शियल सोर्स नहीं है एनर्जी का, तो आप कहीं और पे यूज करते हो, एज ए कमर्शियल उसको यूज नहीं किया जाता। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देना है सब बच्चों ने। और जैसे ही आप आंसर दोगे यार वीडियो को लाइक जरूर कर दें, क्योंकि हमारा टारगेट है सेवन हंड्रेड प्लस लाइक्स को हमने अचीव करना है। चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ये बहुत जरूरी है, क्योंकि फिर ही आप वीडियोस को जो है वो पा सकते हो। और बेल बटन को प्रेस कर देना, जैसे ही सब्सक्राइब करोगे बेल बटन को प्रेस कर दें ताकि नोटिफिकेशन ऑन टाइम आपको मिल जाए। और ये अफेयर्स क्लाउड का प्रॉमिस है कि ये आपके कॉन्फिडेंस को जरूर बूस्ट करेगा, क्योंकि 90% ऑफ द current affair हमारे ही Current Affairs से तैयार किए जाते हैं। तो ये बहुत ही आप कह सकते हो जेन्युइनिटी है अफेयर्स क्लाउड की कि उन्होंने अपनी साइट के ऊपर भी ये बताया हुआ है कि किस तरह से आप ये चेक कर सकते हो कि पिछले तीन सालों में जितने भी क्वेश्चन आए हुए वो वहां पे लिखे हुए और किस तरह से हमने कवर किया, और जो नहीं भी किया वो भी हमने बताया हुआ कि ये क्वेश्चन हम कवर नहीं कर पाए। Thank you guys for watching this video, और इसी तरह से वीडियोस को देखते रहिए और लाइफ को यार बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं ले ना लें, लाइफ इज़ फन, और बहुत अच्छे से पढ़ते रहें, खुश रहे हमेशा, क्योंकि खुश रहोगे तो इसका मतलब आप बहुत सी चीज़ों को अचीव कर सकते हो। Thank you guys, take care, bye bye.